तो नेक्स्ट Synthetic Fibre है हमारे पास Terylene, और ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आइए हम इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे बात कर लेते हैं। कहता है Terylene is another synthetic fibre which is used for making clothes. तो कपड़ा बनाने के लिए हम इसका यूज कर रहे हैं Terylene का। अब यहाँ पे इसके साथ स्पेशल क्या है ये देखिए, कहा गया है like nylon Terylene is also elastic. जिस तरह से नायलॉन हमारा इलास्टिक होता है, Terylene भी हमारा इलास्टिक होता है। Highly durable, wrinkle resistant and moth resistant, ये दोनों ही फाइबर के साथ हमारा लागू होता है। ये हमारा नायलॉन है और दूसरा हमारा Terylene है। और यहाँ पे ये जो हमारा है Terylene, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्यों हो रहा है, क्योंकि कपड़ा बनाने में हम लोग इसका ज़्यादातर यूज करते हैं, ये हम लोग ध्यान रखेंगे। अब चलिए हम यहाँ पे यूजेज की बात करते हैं कि क्या-क्या इसके मेन यूजेज हैं हमारा जो Synthetic Fibre है Terylene. तो यहाँ पे दिया हुआ है और साइड में हम लोग को पिक्चर भी दिखाया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पिक्चर है इसमें अम्ब्रेला दिखाया गया है, ओके, और यहाँ पे मॉस्किटो नेट है और ये रेनकोट है। तो ये सारे जो आइटम्स हैं इसका यूज, इसको बनाने के लिए हम यहाँ पे Terylene का यूज कर रहे हैं। अब आइए थोड़ा सा हम और स्पेशल यूजेस की बात कर लेते हैं। तो पहला यहाँ पे कहता है it is largely used for making fabrics. Fabrics कहने का मतलब हो रहा है कपड़ा, तो फैब्रिक्स बनाने के लिए ज़्यादातर यूज होता है इसका Terylene का। It does not absorb water and is very strong. ये वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करता है, साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। It is therefore used for making sails for boats and for making raincoats. Raincoats बनाने के लिए इसका यूज करते हैं और सेल्स फॉर बोट्स क्यों, तो इसका रीज़न यहाँ पे दिया हुआ है वेरी स्ट्रॉन्ग, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इस वजह से हम लोग इसका यूज़ करते हैं सेल्स फॉर बोट्स और दूसरा यहाँ पे रेनकोट बनाने के लिए। तो थर्ड जो यूजेज है यहाँ पे इसमें कहता है it is use for making conveyor belts. Conveyor belts बनाने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। और अगला है it is used in home furnishing. Home furnishing में हम लोग इसका यूज़ करते हैं। तो हम लोगों को बेसिकली टू से थ्री यूजेज लर्न करते हैं, लेकिन ये जो स्पेशल यूजेज यहाँ पे है ये हम लोग को दिया गया है, जो कि हम लोग को ध्यान में रखना चाहिए, जो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग बहुत आसानी से कर सकते हैं अगर हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दें तो। ओके, अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा देख लेंगे डू you know. कहता है fabric Fabrics like terry wool, terry silk, terrycot etcetera are made by mixing terylene with wool, silk and cotton respectively. तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये हमारा है वूल, ठीक है, और ये हमारा है Terylene. दोनों को अगर हम मिक्स करके बनाते हैं फैब्रिक, तो जो फैब्रिक हमारा बनेगा वो हमारा क्या कहलाएगा, टेरी वूल कहलाएगा। और हम टेरी सिल्क कब कहेंगे? टेरी सिल्क हम तब कहेंगे जब हम सिल्क के साथ मिक्स करेंगे Terylene को, तो टेरी सिल्क हमारा बन जाएगा। वो जो फैब्रिक बनेगा उसका हम लोग नाम क्या देंगे, टेरी सिल्क नाम देंगे। और अगला हमारे पास आता है यहाँ पे कॉटन के साथ। जब हम कॉटन के साथ मिक्स करते हैं Terylene को, तब जो हमारा फैब्रिक तैयार होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टेरी कोट बोलते हैं। और ये बहुत ज़्यादा मात्रा में मार्केट में चलता है। आप ध्यान रखिएगा, ये चीप, चीपली अवेलेबल होता है, यानी सस्ता होता है, इसलिए बहुत ज़्यादा मात्रा में ये मार्केट में बन रहा होता है, यानी चलता है। ये हमारा कहलाता है टेरीकोट। ओके, तो आप यहाँ पे ध्यान दे रहे हैं ना, ये जो हमारा है Terylene, इसका हम किसी भी, किसी के साथ भी हम मिक्स करके यूज कर सकते हैं। Terylene का हम लोग वूल के साथ भी मिक्स कर सकते हैं, सिल्क के साथ भी मिक्स कर सकते हैं और कॉटन के साथ भी मिक्स करते हैं। तो आप देख लीजिए कि Terylene हमारा कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखता है अपने आप में। ओके, पॉलीइथीन टेट्रापैथलेट, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये फुल फॉर्म पूछता है। पॉलीइथीन टेट्रापैथलेट, इसको हम लोग शॉर्ट में PET कहते हैं। तो एग्जामिनेशन में अक्सर पूछा जाता है कि PET का पूरा नाम बताइए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे पॉलीइथीन टेट्रापैथलेट। यहाँ पे बहुत आसानी से आपको वन मार्क्स मिल सकता है, बस केवल आपको फुल फॉर्म लिखने के लिए पूछा जाता है। It is a synthetic polymer commonly used to make bottles, boxes etcetera. तो ध्यान दीजिए, ये बिल्कुल अलग है, यानी कि बोटल्स बनाने के लिए या फिर बॉक्सेस बनाने के लिए हम इसका यूज कर रहे होते हैं। किसका? तो ये हमारा है PET, पॉलीइथीन टेट्रापैथलेट। अब यहाँ पे हम लोग को दिखाया गया है आ, पिक्चर में, आप देख सकते हैं यहाँ पे बोटल्स बनाए हुए बना हुआ है। ये देखिए अलग अलग तरह के बोटल्स देख रहे हैं आप, ठीक है। ये सब किसके बने हुए हैं? तो PET. यहाँ पे कंटेनर्स बने हुए हैं प्लास्टिक के, ये हमारा PET के। तो आप यूँ कह सकते हैं कि जो भी बॉक्सेस बने होते हैं या फिर बोटल्स जो बनते हैं वो किसका बन रहा होता है? तो PET का बना होता है, पॉलीइथीन टेट्रापैथलेट। चलिए हम थोड़ा सा स्पेशल यहाँ पे देख लेते हैं। तो कहता है it is used for making containers for packaging food and soft drinks.
सॉफ्ट ड्रिंक्स हो या फिर फूड आइटम हो, उसको अगर पैक करना है तो जो हमारा कंटेनर बनेगा वो किसका बनेगा, PET का बनेगा। PET bottles are commonly used in industry for selling all kinds of soft drinks, oils and other food articles. तो जो फूड आर्टिकल्स हैं या फिर ऑयल्स है या फिर सॉफ्ट ड्रिंक है, उसको पैक करने के लिए जो हम लोग कंटेनर्स यूज करते हैं वो हमारा PET का बना होता है। अब एक यहाँ पे और हमारा इंटरेस्टिंग है और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसको आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये हमारा है मैग्नेटिक टेप्स, ठीक है। It is used for making magnetic tapes used in audio and video cassette recorders. तो ये जो हमारा कैसेट हुआ करता है, आज के डेट में तो ये कैसेट का चलन नहीं है, बहुत कम है, ठीक है। लेकिन ये जो कैसेट होता है, ऑडियो वीडियो कैसेट, उसमें अपना एक टैप हुआ करता है, ठीक है। वो जो टैप होता है उसमें हमारा रिकॉर्डेड रहता है, जो भी वीडियो हो या ऑडियो। तो वो मैग्नेटिक टैप जो बन रहा होता है उसका वो वो किससे बन रहा होता है, तो PET का बन रहा होता है। तो ये हमारा यहाँ पे था इम्पोर्टेंट, ये ध्यान रखिएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है कि ऑडियो वीडियो कैसेट में जो मैग्नेटिक टैप होता है वो कौन सा फाइबर का बना हुआ होता है। तो हम लोग यहाँ पे क्या आंसर करेंगे, PET, पॉलीइथिन टेट्रापैथलेट। अब नेक्स्ट जो हमारे पास है ये है Acrylic Fibres. आइए हम इसकी बात करते हैं और इसको हम लोग यहाँ पे एक्रिलॉन के नाम से भी जानेंगे, एक्रिलॉन के नाम से भी जानेंगे या फिर सिंपली आप एक्रिलिक फाइबर भी कह सकते हैं। तो इसके साथ स्पेशल क्या है, कहता है these are synthetic fibres which appear to resemble wool, यानी कि वूल के जैसा फीलिंग देता है ये, है ना, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। We wear sweaters and shawls in winter. Many of these are actually not made from natural wool, still they appear to resemble wool made articles. देखिए हम लोग विंटर सीजन में ना वुलन कपड़ा का यूज़ कर रहे होते हैं, क्योंकि हम लोग को ठंड से बचना होता है। तो आपको पता है ये जो वुलन क्लॉथ होते हैं हम लोग को गर्मी प्रदान करता है, ठीक है। तो ये जो कपड़ा बना होता है इसमें से बहुत सारे ऐसे होते हैं जो हमारा वुलन का एक्चुअली बना हुआ नहीं होता है, है ना, नेचुरल वूल का बना हुआ नहीं होता है, बल्कि वो एक्रिलॉन यानी कि एक्रिलिक फाइबर का बना होता है और वो हम लोग को पता भी नहीं चलता है क्योंकि ये ऊल के जैसे प्रॉपर्टी को आ, शो करता है, ठीक है। तो ये हमारा इम्पोर्टेंट हो जाता है। और आप ध्यान दीजिए कि ये जो नेचुरल ऊल होता है ना, ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है और ये जो हमारा एक्रिलिक फाइबर का बना हुआ होगा, जो भी हमारा कपड़ा बनेगा वो सस्ता होगा और देखने में भी अच्छा लगेगा, है ना। वो अलग-अलग कलर्स में अवेलेबल हो जाएंगे और इसलिए ये सस्ते माल सस्ते में हमारा मार्केट में अवेलेबल हो जाता है।
तो आइए हम यहाँ पे थोड़ा सा इसके स्पेशल यूजेज की बात कर लेते हैं जो हमारा यहाँ पे दिया हुआ है। कहता है these are used for making blankets, कंबल बनाने में। तो जितना यहाँ पे हमको वार्म मिलेगा, गर्मी मिलेगा वुलन ब्लैंकेट से, उतना ही गर्मी हमको यहाँ पर मिल जाता है किससे, तो ये जो हमारा Acrylic Fibres का बना हुआ होता है ब्लैंकेट उससे, ठीक है। ये हम लोग ध्यान रखेंगे। ये भी बहुत हल्का होता है, which are very light and have quite the same warmth. क्या कहते हैं, have quite the same warmth as woollen blanket. जितना वुलन ब्लैंकेट हमको वो गर्मी देगा उतना गर्मी ये भी दे सकता है। आगे है articles made from acrylic fibres are relatively less expensive and are available in a wide variety of colours. देखिए बहुत सारे कलर्स में हमको मिल जाता है, क्योंकि इसको कलर करना बहुत आसानी होता है, हम लोग आसानी से इसको कलर कर सकते हैं। और ये लेस एक्सपेंसिव होता है, यानी सस्ता अवेलेबल होता है। तो आप देखिए सस्ता भी है और ये इसको अलग-अलग कलर में हम लोग दे भी सकते हैं, कलर भी दे सकते हैं। तो ये हमारा मार्केट में बहुत ज़्यादा मात्रा में चल रहा होता है। तो चलिए ये तो था कुछ स्पेशल यूजेज जो हमने देख लिया यहाँ पे। आ, ये हम लोग ध्यान रखेंगे स्पेशल किसके साथ कौन सा है। अब यहाँ पे आती है एक टॉपिक, ये भी इम्पोर्टेंट है, कहता है एडवांटेजेस ऑफ Synthetic Fibres. तो यहाँ पे टू मार्क्स में या तो थ्री मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है कि राइट टू और three usages of advantages of synthetic fibres. तो हम लोग ये यहाँ पे लर्न करेंगे और हम लोग यहाँ पे नोट कर सकते हैं। पहला लिखेंगे they have a long lasting lustre, लंबे समय तक अपने चमक को बनाए रखता है। दूसरा they last longer as compare to natural fibres. Natural fibre जैसे हमारा ऊल हो गया और हमारा सिल्क है या फिर कॉटन है, उसके कंपेयर में इसका लाइफ ज़्यादा होता है। They are easy to clean और आसानी से इसको हम साफ़ कर सकते हैं। दे ड्राई क्विकली, आसानी से ये ड्राई भी हो जाता है। They do not wrinkle and therefore need very little और नो आयरनिंग। आयरनिंग करने की आवश्यकता नहीं है या फिर बहुत कम आयरनिंग करना पड़ेगा, क्योंकि ये रिंकल, आ, ये रिंकल नहीं होता है, रिंकल फ्री होता है। They do not shrink on washing, washing करने के बाद ये श्रिंक नहीं करेंगे, ना सिकुड़ेंगे नहीं। आपको पता है कि जो कॉटन के कपड़े होते हैं वो क्या होते हैं ना, श्रिंक कर जाते हैं वो वॉशिंग के बाद, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। They are less expensive than natural fibre. अब ये मेन पॉइंट हो जाता है कि ये जो हमारा है Synthetic Fibres, हम इसको क्यों प्रीफर करते हैं। तो इसको प्रीफर करने का हमारा सबसे मेन कारण यहाँ पर ये हो रहा है, they are less expensive than natural fibre. Natural fibre से ये बहुत सस्ता हमको अवेलेबल हो जाता है, इस वजह से हम लोग यहाँ पे Synthetic Fibres को प्रीफर करते हैं। ओके, ये समझ गए हम लोग यहाँ पे।